हेलो बच्चों, NEWLIGHT के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है प्यारे बच्चों। और मैं विक्रम चक्रवर्ती आज आपके समक्ष लेकर के हाजिर हुआ हूँ 10 का दम का सन। प्यारे बच्चों, आज हम लोग का पेपर है all India full syllabus test का, ये 35वां टेस्ट है जो कि 26 फरवरी 2024 को हमारी इंस्टीट्यूट की तरफ से ऑनलाइन ऑफलाइन मोड दोनों ही पेपर कंडक्ट हुआ। पेपर काफ़ी ठीक था, आप सबने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया, इसके लिए आप सभी को धन्यवाद। और सबसे पहले पेपर को डिस्कस करने वाले हमारे सीनियर साथी doctor Shailendra sir, doctor Ali sir और हमारे बहुत ही प्रतिभाशाली येरी यंग टैलेंटेड अब्दुल सर को धन्यवाद देना चाहूँगा, जिन्होंने इन सभी टीचरों ने बहुत ही शानदार एक्सप्लेन किया है, बहुत कुछ सिखाया है उन लोगों ने अपने सेशन में। मैंने बहुत कुछ सीखा है, तो आप लोग भी ऑब्वियसली सीखेंगे। तो आइए देखते हैं सबसे पहले हमारे डायरेक्टर सर का लोगो, पढ़ने का अधिकार सभी को। और ये आप देख सकते हैं 10 का दम का सेशन, और उसके बाद ये देखते हैं बायोलॉजी की स्केच, और उसके बाद ये रहा आपके सामने पहला सवाल। देखिए एक्चुअली ये सवाल है फैमिली है तो आपके मॉडिफिकेशन का, लेकिन इसको एनएमसी सिलेबस के अकॉर्डिंग मैंने इसको चेंज किया है। एनएमसी सिलेबस में आपकी ब्रेसिकेसी फैमिली पूरी डिटेल में ऐड हुई है, पहली बात। और अभी तक ब्रेसिकेसी का आप केवल मस्टर्ड पौधा नाम जानते थे जो कि आपकी बुक में दिया हुआ है। तो ब्रेसिकेसी के ही एग्जाम्पल आपकी बुक में मूली, कैरेट, गाजर, टर्निप, ठीक है, ये सब होते हैं। और ये जो डायग्राम बना है ये टर्निप का है, तो अगर ये डायग्राम टर्निप है तो जाहिर सी बात है इसका संबंध ब्रेसिकेसी फैमिली से होगा। और इसी बुक में जस्ट इसके बगल में जो कैरेट का बना हुआ है वो ही ब्रेसिकेसी फैमिली का है। तो बच्चों ये क्वेश्चन डायरेक्ट नहीं इनडायरेक्ट तरीके से पूछा मैंने और आप लोग इसको पकड़ नहीं पाओ। देख सकते हैं आप लोग, सबसे अधिक गलत होने वाला सवाल यही है। तकरीबन 1282 बच्चों ने इस सवाल को गलत किया, वो रिलेट नहीं कर पाया इस चीज़ को। ये पहले तो इसे पहचानो कि भाई ये तो टर्निप है, और टर्निप किस फैमिली में आता है, ब्रेसिकेसी फैमिली में। That is answer fourth. अब देखिए ये बड़े दुख की बात है कि आप लोग का 2 महीने एग्जाम के बचे हैं, बचे हैं लगभग लगभग, और आप लोग को बुक का डेटा नहीं याद हो रहा है। आप सोच सकते हैं बारह साढ़े बारह सौ बच्चे सिर्फ ये फ्लोर बीटल का डेटा नहीं याद कर पा रहे हैं। यहाँ पर आर जो होता है बच्चों वो बी माइनस डी होता है। ये बी जो होता है वो birth rate per capita, birth rate per capita होता है, और ये होता है डेथ, ठीक है, डेथ रेट पर कैपिटा, ठीक है, डेथ रेट पर कैपिटा और बर्थ रेट पर कैपिटा, मतलब प्रति इंडिविजुअल कितना बर्थ रेट। और ये आर क्या बताता सर, सपोज that एक बड़ा सा पॉपुलेशन है, इस पॉपुलेशन में एक दिए गए टाइम पीरियड में अंडर कंसीडरेशन कुछ लोग पैदा होंगे that is B, कुछ मरेंगे डी, तो पॉपुलेशन बढ़ेगी कब? जब बी वाली चीज बढ़ेगी और डी वाली थोड़ी कम रहेगी। ऐसा नहीं कि कम होगी, कुछ मरेंगे कुछ पैदा होंगे, तो ओवरऑल रिजल्टेंट जो आर है वो तभी बढ़ेगा जब जन्म दर अधिक हो जाए और उनका सर्वाइवल बढ़े और डी मृत्यु दर थोड़ी कम हो, तो ये ओवर नेट गेन ये बढ़ेगा। ये हो ही नहीं सकता कि एक दी गई पॉपुलेशन में कुछ लोग मरे नहीं, और ये हो नहीं सकता कि कोई पैदा हो नहीं। तो हर पैदा होने, होने वाला हो तो अपने एडल्ट होने तक बहुत से बच्चे भारत में पाँच साल के अंदर मर जाते हैं, कुछ दस साल के अंदर मर जाते हैं, कुछ कुपोषण से मर जाते हैं, कुछ बीमारी से मर जाते हैं। तो ये ओवरऑल जो आर होता है intrinsic rate of natural increase है, मतलब नेचुरली कुछ मरते हैं कुछ पैदा होते हैं, तो उससे पॉपुलेशन बढ़ती है, ये चीज़ है। और उसके बिहाफ पर 1981 में ह्यूमन के लिए जो आर की वैल्यू बताई गई थी वो पॉइंट जीरो टू बताई गई थी। भैया देखिए जो फ्लोर बीटल है उसकी वैल्यू पॉइंट वन टू बताई गई है, ठीक, क्या बताई गई है, पॉइंट वन टू। और ये किसके लिए है, ये नॉर्वे रैट के लिए है, ठीक है, ये है नॉर्वे रैट के लिए। तो ये तीन डेटा आपकी बुक में दिए थे और ये बड़े दुख की बात है कि आप लोगों को डेटा नहीं याद है। बहुत से बच्चे कह रहे हैं सात साल देखिए मेरे अट्ठासी सही हो गए, बहुत से बच्चे कह रहे हैं हमारे नवासी सही हो, पचासी सही हो गए, कोई कह रहा है मेरा सात गलत हो गया। हो सकता हो एक पेपर में आप अच्छा कर ले जाओ तो आपको लगेगा आपकी तैयारी बहुत अच्छी है, फिर अगले पेपर में घट जाएगा। बस एक रेंज में एक एवरेज बनाए रहिए कि हमारे इतने सवाल बायो में सही हों तो तैयारी है। अभी आपकी एग्ज़ाम अभी हुआ नहीं है और जब तक NEET का एग्ज़ाम हो नहीं जाएगा तब तक ये श्योर नहीं है कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं। तब उस दिन तक आपका समर्पण, आपकी निष्ठा, आपका जज्बा कितना रहेगा ये महत्व रखता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है लास्ट मंथ, ठीक है। तो चाहे सवाल पाँच गलत हो चाहे चार गलत हो, बस कुल मिलाकर के अगले पेपर में वो सवाल गलत नहीं होने देना है, बस यही एक लक्ष्य होना चाहिए। और ऐसा ही एक पेपर आपका NEET का पाँच तारीख का होगा। तो अभी कुछ बच्चों के कुछ पेपर में, दो तीन पेपर में सही होने लगे तो उनको लगा हमें सब आ रहा है, इस बार गलत हो गया, तो इसलिए गलत सही चलता रहेगा, ठीक है। तो बड़े दुख की बात है कि आपको डेटा नहीं याद हो पा रहा है। और दैट इज आंसर सेकेंड। आप देखिए, आपको बताया गया था कि एक हार्मोन है, एक हार्मोन है वो दो प्रकार से काम करता है, हार्मोन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स बना के। अब ये रिसेप्टर कहाँ पर ये महत्व रखता है, अगर सेल के मेम्ब्रेन पर है रिसेप्टर और फिर सेकेंडरी मैसेंजर के माध्यम से ये एक्टिव अपना हार्मोन एक्शन दिखाता है, तो ये वो केस है। दूसरा केस ये है कि अगर न्यूक्लियस के अंदर रिसेप्टर हो जाए, दैट इज इंट्रा न्यूक्लियर या इंट्रासेलुलर रिसेप्टर, ठीक है, तो न्यूक्लियस के अंदर डायरेक्ट वो जीनोम से बाइंड करेगा, जो कि दूसरा डायग्राम दिया गया है। तो ये वाला डायग्राम जो है वो नॉन स्टेरॉयडल, मतलब ये स्टेरॉयड नहीं होंगे पहली बात, और आयोडोथायरोनिन्स को छोड़कर, ये दो कैटेगरी को छोड़कर ये सारे हार्मोन इसको फॉलो करेंगे, ठीक है। तो एक इंट्रा न्यूक्लियर रिसेप्टर जो कि डायरेक्ट रिसेप्टर जो होता है वो हार्मोन जीनोम कॉम्प्लेक्स बना लेगा, और एक होता है सेकेंडरी मैसेंजर के थ्रू वो, लेकिन हार्मोन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स दोनों बनेंगे भाई, क्योंकि हार्मोन एक केमिकल है और एक सेल के लिए उसका रिसेप्टर बहुत महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि ये रिसेप्टर ही है जो सेल को सिग्नल देगा कि हाँ ये केमिकल आया है, अब वो इस सेल पे इस तरह से प्रभाव डालेगा। तो डायरेक्ट अगर सेल के अंदर जा करके जीनोम से बाइंड करके हार्मोन का बनाएगा और फिर डालेगा तो वो स्टेरॉयड के हार्मोन होंगे और आयोडोथायरोनिन होंगे। तो ये जो होगा ये नॉन स्टेरॉयडल होगा और आयोडोथायरोनिन को छोड़कर, बस यही दो कैटेगरी को छोड़ के सारे हार्मोन इसमें आएंगे। इसमें ए एन एफ भी आएगा, इसमें टी सी टी भी आएगा, इसमें पी टी एच आएगा, इंसुलिन आएगा, ग्लूकागॉन आएगा, और इंसुलिन ही आपका पहला ऑप्शन है। ये दोनों आपके स्टेरॉयड हैं, ये आयोडोथायरोनिन्स हैं, ठीक है ना। तो फर्स्ट आपका फर्स्ट फर्स्ट।
अब देखिए कुछ नहीं, प्रोटोजोअन्स, अब इस सवाल को समझते हैं। सपोज दैट ये हमारा वर्तमान है, एक जीव है, इतना आपको मालूम है कि जो आने वाली जनरेशन होती है वो पहले से एडवांस होके आती है। अब जब पहले वाली एडवांस आने वाली जनरेशन फोर्थ की जनरेशन एडवांस होके आएगी तो पीछे वाला थोड़ा सा लेस एडवांस। लेकिन ये इवोल्यूशनरी ट्रेंड है बच्चों कि जो आने वाली फोर्थ कमिंग जनरेशन होती है वो एकाएक सारे कैरेक्टर को नहीं छोड़ती अपने, अपने एंसेस्टर को, कुछ कैरेक्टर लेके आती है। Let us suppose आपको मालूम है कि <coughs> हम लोग जानते हैं कि डाइकॉट से मोनोकॉट की ओरिजिन हुई है, ये इवोल्यूशन बताता है, ठीक। तो डाइकॉट का कैरेक्टर सेकेंडरी ग्रोथ है और मोनोकॉट में हम लोग पढ़ते हैं सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होता, लेकिन ड्रेसिना और यक्का दो ऐसे पौधे हैं मोनोकॉट के जिसमें आपके सेकेंडरी ग्रोथ होता है, जो ये बताता है कि डाइकॉट से मोनोकॉट की ओरिजिन हुई है। कहते हैं कि जितने लैंड्स प्लांट हैं, ब्रायोटेडो, जिम्नो, एंजियो, इनका एंसेस्टर क्लोरोफाइसी होता है, ऐसा एक माना जाता है। क्लोरोफाइसी क्यों? क्योंकि इसमें क्लोरोफिल ए बी होता है, और दूसरा इसमें पायरिनॉइड्स होता है, और पायरिनॉइड्स कुछ ब्रायोफाइट टेरिडोफाइट में पाया जाता है, जो ये बताता है कि क्लोरोफाइसी से ही लैंड्स प्लांट की ओरिजिन हुई है। इसके अलावा ये कहा जाता है कि रेप्टाइल से, रेप्टाइल से मैमल की और बर्ड की एक साथ बाइफर्केशन से इवोल्यूशन हुआ है। कैसे आप कहेंगे? रेप्टाइल्स का जो सेलेंट फीचर था वो था स्केल्स आर स्क्यूट्स, दूसरा ओविपैरस, ट्वेल्व पेयर क्रेनियल नर्व, ठीक है, इतने कैरेक्टर थे ट्वेल्व पेयर। और आपका कुछ रेप्टाइल्स ऐसे थे, इतने तीन मेन कैरेक्टर था। तो बर्ड में भी ये सारे कैरेक्टर होते हैं। बर्ड के हाइंड लिम्स पर स्केल पाया जाता है, ओविपैरस होता है, बारह पेयर क्रेनियल होता है। अब देखिए जो पहला प्रिमिटिव मैमल था आर्निथोरिंकस, जो कि प्रोटोथीरिया का मेंबर है, उसमें ट्वेल्व पेयर क्रेनियल नर्व है, वो ओविपैरस है, बाकी rest of the mammal viviparous हैं। तो इसका मतलब रेप्टाइल से ही मैमल की ओरिजिन हुई है, रेप्टाइल से ही बर्ड की ओरिजिन हुई है, ठीक है। अब देखिए फ्रॉग का जो लार्वा होता है टैडपोल, वो गिल से करता है पानी में रेस्पिरेशन, और पानी में डेवलप होता है। क्यों? क्योंकि जो एम्फीबिया होते हैं उनका एंसेस्टर जो होता है एक्वेटिक होते हैं, मछलियों से एम्फीबिया की ओरिजिन हुई है। तो ये एवोल्यूशनरी ट्रेंड है कि जब कोई आने वाली जनरेशन, अब देखिए ये अगर वर्तमान है तो आने वाली जनरेशन को बोलेंगे डिसेंट, ठीक है, और जो पीछे रह जाती है वो होती है एंसेस्टर। ये बात याद रखिए, जैसे मैं आज हूँ तो मेरे पूर्वज क्या रहेंगे, एंसेस्टर, और आने वाली जनरेशन डिसेंट। तो इसका मतलब जब भी जो आएगा वो पहले से एडवांस होके आएगा। तो इतनी बात आपको समझ में आ गई, और ये जो मैंने बताया है इसी पे तकरीबन चार पाँच सवाल आपके पीवाईक्यू में हैं। कहा जा रहा है कि protozoans are believed to be primitive relatives of animal. अब आपको मालूम है अब देखिए आपको मालूम है कि जो आपका एनिमेलिया होता है बच्चों, एनिमेलिया ये मल्टी सेलुलर होता है, ठीक, सेल वॉल एब्सेंट होता है, ठीक, और ये हेटेरोट्रॉपिक होते हैं टोटली, इसमें कोई शक नहीं। तो ये दो कैरेक्टर तो इनके totally absence of cell wall और हेटेरोट्रॉपिक, बचा मल्टी सेलुलर। अब ध्यान से देखिए प्रोटोजोआ को अगर आप देखेंगे, प्रोटोजोआ तो भैया ये तो यूनिसेलुलर हैं, ठीक, इनमें सेल वॉल नहीं है, ये हेटेरोट्रॉपिक हैं, तो ये दो कैरेक्टर टोटली इनसे मैच कर रहा है, और यूनिसेलुलर और ये मल्टीसेलुलर। इतना तो आपको पता है कि दुनिया में पहले प्रोकैरियोट आया फिर यूकैरियोट आया, यूनिसेलुलर से मल्टीसेलुलर की ओरिजिन आगे बढ़ा है, multicellular is more advance than unicellular. इसका मतलब कि ये अगर आज आपके डेसेंट हैं, ये वंशज हैं, तो यही इनका एंसेस्टर है, इसमें कोई शक नहीं, निसंदेह ये इनका एंसेस्टर है। ये एवोल्यूशनरी ट्रेंड देखिए, absence of cell wall heterotrophic, और ये यूनिसेलुलर हैं और ये मल्टीसेलुलर हैं। इतना तो आपको पता ही है कि मल्टीसेलुलर बाद में, तो in protozoan cell wall absent and all protozoans are unicellular heterotrophs. ये सही है भाई, ये इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। फोर्थ आंसर, इसको सीखने की बात थी। और आगे हो सकता हो एम्फीबिया के टैडपोल लार्वा का एग्जाम्पल देके पूछ ले, बर्ड्स का पूछ ले, मोनोकाट का पूछ ले, किसी का भी पूछ ले। तो आपको ये देखना है कि जो आज जिसके रेफरेंस पूछा जा रहा है एंसेस्टर, तो उस एंसेस्टर में या अगर प्रिमिटिव रिलेटिव की जहां पर एंसेस्टर भी लिखा जा सकता था, ये जो लिखा है प्रिमिटिव रिलेटिव, यहाँ पर हम एंसेस्टर भी लिख सकते थे। तो इस एंसेस्टर, जिसे एंसेस्टर बनाया जा रहा है उसमें कुछ कैरेक्टर ऐसे होने चाहिए जो उस पूरे ग्रुप के रेफरेंस में कही जा रही है। एनिमेलिया में multicellular absence of cell wall और हेटेरोट्रॉपिक होता है, तो यूनिसेलुलर से मल्टीसेलुलर की ओरिजिन हुई है, इसमें कोई शक नहीं है, और सेल वॉल है नहीं, हेटेरोट्रॉपिक है नहीं। That is answer fourth. अब देखिए माउला इन ह्यूमन, ये सवाल सीखने का था कुछ नहीं। सपोज that ये एक आपका जायगोट है, सिंगल सेल जायगोट। कोई भी दुनिया में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ऑर्गेनिज्म है या मल्टी सेलुलर वाला है, उसकी ज़िंदगी जायगोट से स्टार्ट होती है, इसमें कोई शक नहीं है। अब देखिए आपको सेल साइकिल में पढ़ाया गया था, ये एक सेल है, जब ये डिवाइड करती है तो एक दो सेल बनाती है, ये दो बनाती है, ठीक, और ऐसे ही करके दो से चार, चार से सोलह, बत्तीस करके मिलियंस ऑफ सेल बन जाते हैं। कमाल की बात देखिए, उन्होंने कहा है कि अगर टू सी डी एन ए इसमें है तो टू सी इसमें भी होगा, टू सी इसमें भी होगा, टू सी इसमें भी होगा डीएनए। जितना क्रोमोसोम सपोज दैट एक्स इसमें है उतना एक्स इसमें, उतने ही इसमें, उतने ही इसमें। ये ऐसा क्यों? जीनोम को इंटैक्ट रहना चाहिए बिना डिस्टर्ब के। जब आपको पता है कि एक बेस पेयर भी ऊपर नीचे हो जाता है तो म्यूटेशन हो जाता है, एक क्रोमोसोम का सेट ऊपर नीचे हो जाता है तो पूरा का पूरा सिंड्रोम हो जाता है। इसका मतलब सेल डिवीजन की प्रक्रिया कुछ इस प्रकार की होती है कि उसका जीनोम इंटैक्ट रहे, वरना फिर सिंड्रोम और डिजीज हो जाते हैं। और नेचुरल में, नेचर में कभी भी भगवान ऐसा नहीं चाहेगा कि कोई भी चीज़ डिस्टर्ब करे, कोई प्रोसेस ऐसा नहीं होगा जिससे जीवधारी को या अंग को डिस्टर्बेंस पैदा हो। अब देखिए सर जी, पहली चीज़ तो क्लीवेज क्या है, हमें बताइए क्लीवेज है क्या? Cleavage is also type of cell division. फर्क इतना है कि इसमें एक से दो, दो से चार, चार से आठ सेल बनते हैं, नंबर ऑफ सेल बढ़ता है डीएनए के। लेकिन इसमें क्या होगा, अब सपोज ये एक सेल है, इसका पूरा साइटोप्लाज्म ऐसे भरा हुआ है। अब मैंने क्या किया, इसी में मैंने ऐसे बीच से खांच की, दो सेल बन गया। अब देखिए इसमें ये चार सेल बन गया। फिर कुछ देर के बाद मैं देख रहा हूँ सर जी इसमें ये देखिए इसमें आठ सेल बन गया। लेकिन ये जितने बन रहे हैं बच्चों ये सब एक एक इंडिपेंडेंट सेल हैं और इसी सेल का नाम आपकी बुक में ब्लास्टोमियर का नाम दिया गया है। तो आपसे पूछा जाएगा सर ब्लास्टोमियर क्या, a type of cell, newly daughter cell. ये जितने बन रहे हैं, ये एक सेल है, ये एक सेल है, ये एक सेल है, तो और जितने सेल बनेंगे सपोज that ये टू सी डीएनए और ह्यूमन का लियो भैया तो ये फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम, तो मैं कह रहा हूँ इसमें भी टू सी, इसमें भी टू सी, फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम। अब इसमें भी two C D N A, two C D N A, forty six chromosome, forty, और ये टू सी, टू सी, सब में फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स, और ऐसे ही टू सी डी एन ए सब में होगा। और माउला में क्या होता, आठ से सोलह सेल होंगी। तो अब बताइए सोलह सेल में टू सी डी एन ए होंगे। अब देखिए स्टार्ट आपने किया था छियालीस क्रोमोसोम से और टू सी डी एन ए से, और साइटोप्लाज्म था एक सेल का। ध्यान से देखिए अभी भी एक ही सेल का साइटोप्लाज्म है, लेकिन उसके अंदर सेल के अंदर ही सेल नंबर ऑफ सेल बढ़ने से हर सेल में टू सी डी एन ए और फोर्टी सिक्स क्रोमोसोम आ गया। मतलब इस अनक्लीव्ड जायगोट के कंपेयर में डीएनए का अमाउंट, क्रोमोसोम का अमाउंट कई गुना बढ़ गया है, लेकिन साइटोप्लाज्म उतना ही है। ये ठीक वैसे जैसे एक रोटी थी, आपने एक रोटी के दो टुकड़े किए, चार किया, आठ किया, सोलह किया, सारे टुकड़ों को जब जोड़ोगे तो रोटी एक ही रहेगी, लेकिन नंबर ऑफ फ्रेगमेंट बढ़ जाते हैं। तो लिखा है क्या बात सत्य है माउला में, it has almost equal quantity of cytoplasm as an uncleaved zygote. इस जायगोट में भी क्लीवेज नहीं हुआ है, but much, but much more DNA. क्यों? क्योंकि एक सेल में टू सी डीएनए है और यहाँ सोलह गुना डीएनए। That is answer first. ये अंतर है। Cleavage is also type of cell division, but in number of cells increase करता है, लेकिन वो एक ही सेल के साइटोप्लाज्म में बढ़ता है, ठीक है। और ऐसे ही करके हमारे शरीर में बिलियंस मिलियंस ऑफ सेल्स बढ़ने लगती है। हर कोई जो दुनिया में आता है वो एक जायगोट से अपने जीवन का स्टार्ट करता है भाई। ये है इसका पूरा खेल। ये पीवाई को क्वेश्चन था, ये आपको आना चाहिए था, पहला आंसर। अब देखिए आपको बताया गया था कि जब आप स्केलेटन सिस्टम की बात करते हो, स्केलेटन सिस्टम कुछ नहीं, ठीक, इसको कैसे डिवाइड किया गया था, एक्सियल और एपेंडिकुलर, ठीक, एपेंडिकुलर। एक्सियल में आपको पता है स्कल बोन, रिब्स, ठीक है, स्टर्नम आएगा, ईयर ऑसिकल आएगा और आपका वर्टिब्री आएगा। लेकिन एपेंडिकुलर में जो होते हैं वो लिम्ब आता है और गर्डिल आता है, ठीक। लिम्ब में आपको पता है फोर लिम्ब, हाइंड लिम्ब, और गर्डिल में आपका आ गया पेल्विक और पेक्टोरल, ठीक, पेल्विक पेक्टोरल। अब पेल्विक का फॉर्मूला होता है पी सी स्क्वायर और इसका फॉर्मूला तो P C square S square. ये क्या है? क्लेविकल। ये क्या है? स्कैपुला, ठीक। और ये क्या है सर जी? यही है आपका कॉक्सल बोन, ठीक है, कॉक्सल बोन, ठीक। और आपका <coughs> अब पेक्टोरल गर्डिल में क्या हो गया? दो क्लेविकल हो गई और दो हो गया स्कैपुला, ठीक। और ये कॉक्सल बोन किसके फ्यूजन से बनता है? इलियम, इस्चियम और प्यूबिस। और ये इलियम जो होता है वो आई वाला है भाई। अब इसको पहचानेंगे सर, बोन में आपको मालूम है कि ई होता है, तो जो ई वाला इलियम है वो बोन में नहीं होगा, उल्टा चलता है भाई, याद रखिएगा। मैं क्या कह रहा हूँ, बोन में ई वाला नहीं आई वाला इलियम होता है, तो जाहिर सी बात दूसरा वाला कहाँ होगा? इंटेस्टाइन में होगा। तो ये आई वाला इलियम होता है बोन में, तो दो क्लेविकल और दो स्कैपुला, कहाँ गया हमारा आंसर? ये रहा, दो क्लेविकल दो स्कैपुला, ऑन सेकेंड। अब देखिए boundaries of the kingdom Protista not, नहीं सर, नॉट वेल डिफाइंड है। क्यों नॉट वेल डिफाइंड है? क्योंकि आप देख के थोड़े बता सकते हो कि इस किंगडम प्रोटिस्टा में एल्गी रहेगा कि एक आपका फंजाई रहेगा कि एनिमल रहेगा। जो प्रोटोजोआ होते हैं वो एक्चुअल में एनिमल ही हैं, लेकिन यूनिसेलुलर होने की वजह से उन्हें हटा के प्रोटिस्टा में किया गया। जब two kingdom three kingdom classification था तो लगभग लगभग प्रोटोजोआ एनिमल ही माना जाता था। बात को समझिए। अब इसमें एल्गी भी है, इसमें एनिमल भी है, ठीक है, कुछ नॉन फोटोसिंथेटिक है, कुछ फोटोसिंथेटिक हैं, कुछ दोनों मोड न्यूट्रिशन वाले हैं, तो हम कह नहीं सकते कि इनकी बाउंड्रीज क्या हैं, नॉट वेल डिफाइंड। अब देखिए राइजोपस क्या है, ये फाइकोमाइसिटीज का मेंबर है, ये एल्गल फंजाई का मेंबर है। और मैं बोल रहा हूं कि जब ये फंजाई है और प्लाज्मोडियम क्या है, ये प्रोटोजोवन है, प्रोटोजोआ के किसके, स्पोरोजोआ का मेंबर है, तो ये किस में आएगा, ये प्रोटिस्टा में आएगा। तो जाहिर सी बात है ये सेम किंगडम में नहीं है, ये प्रोटिस्टा में है लेकिन ये फंजाई किंगडम में है, तो ये गलत है, ये गलत है। आंसर हमारा पहला। अब देखिए ये आपको याद करना पड़ेगा भाई, मैं पहले बता दे रहा हूँ, बहुत से बच्चे कह रहे हैं सर याद नहीं हो रहा, दिया इसीलिए जा रहा था कि आपको याद हो। हम एग्जाम से पहले ही सवाल के माध्यम से ही आपको याद करवा देंगे, बस आप सवाल, हम कह रहे हैं आप केवल ऑप्शन और आंसर याद रखो, इस चारों ऑप्शन को याद रखो, इतना तो कर सकते हो ना बच्चों। कुछ बच्चे कह रहे हैं सर हमें याद कैसे करें, कुछ नहीं, बस तुम जो सवाल मिल रहा तुम उसके ऑप्शन और उसका आंसर याद किए रहो बस, बाकी वो देख लिया जाएगा। तो भाई देखिए ये सही है, ये सही है और ये गलत है और ये सही है। दैट थोड़ा ये सेरिन के लिए होता है, याद रखिएगा। अब कैसे याद करेंगे वो आप देख रहे हैं, हम हर पेपर में आपको एक एक सवाल देते रहेंगे जिससे आपको बारी बारी करके हम चार का तो आपको याद हो गया ना, और ऐसे पूरे साल भर में भी कम से कम पच्चीसों टेस्ट हैं तो आपको ऐसे ही तैयार हो जाएगा। बस सवाल और क्वेश्चन याद रखिए, थर्ड ऑप्शन।
अब देखिए ये सवाल मैंने आपको फंसाया क्यों, आपकी बुक में जहां पर लिवर फ्लूक लिखा है ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन, उसकी ब्रैकेट में लिखा है ट्रीमेटोड पैरासाइट, ठीक, ट्रीमेटोड पैरासाइट, और मैंने इस ब्रैकेट को उठाया है भाई, ध्यान रखिए, इसलिए बहुत से बच्चे गलत कर गए हैं। तो ट्रीमेटोड पैरासाइट लिवर फ्लूक, सर जी ये ट्रीमेटोड पैरासाइट है क्या? अब देखिए होता क्या है बच्चों, फाइलम प्लेटी हेलमिन्थीज, फाइलम प्लेटी हेलमिन्थीज के तीन क्लास थे मेनली, एक सिस्टोडा, ठीक, ट्रेमाटोडा और टर्बिलेरिया, ठीक है, इनको तीन क्लास में मेनली बांटा गया, टर्बिलेरिया, ट्रीमेटोडा, सिस्टोडा। सिस्टोडा का मेंबर है tape worm, that is Taenia solium, क्या है भाई, टीनिया सोलियम। और ट्रीमेटोडा का मेंबर है लिवर फ्लूक, ठीक है, फैसियोला जिसको आप बोलते हो साइंटिफिकली, फैसियोला हिपेटिका। ध्यान से देखिए ट्रीमेटोडा क्लास है तो ट्रीमेटोड पैरासाइट का मतलब ये क्लास के लिए बोला जा रहा है। ध्यान से देखिए मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ फाइलम, फाइलम प्लेटी हेलमिन्थीस, सिस्टोडा, ट्रीमेटोडा और टर्बिलेरिया। तो ये जो लिखा ट्रीमेटोडा क्लास, यही है ट्रीमेटोड पैरासाइट। और टर्बिलेरिया का एग्जाम्पल है प्लेनेरिया। क्या एग्जाम्पल है टर्बिलेरिया का? टर्बिलेरिया का एग्जाम्पल तीनों याद कर लीजिए भाई, सिस्टोडा का टेपवर्म टीनिया सोलियम, और टर्बिलेरिया का प्लेनेरिया, और ट्रीमेटोडा क्लास है इसलिए लिखा trematode parasite that is liver fluke, first answer. अब देखिए ये तो आप अब सोचिए अभी तक आपको ये डेटा नहीं याद हुआ बायोडाइवर्सिटी का, और तब से आप लोग बार बार गलत करें। आई यू सी एन 2004 का डेटा ये कहता है कि टोटल सात सौ चौरासी एक्सटिंक्ट हुए, जिसमें तीन सौ अड़तीस तो वर्टिब्रेट थे और तीन सौ उनसठ इनवर्टिब्रेट थे, ठीक, और उसमें भी सत्तासी क्या था प्लांट, ठीक। तो क्वेश्चन में आपको प्लांट के रेफरेंस में निकालना था, आंसर थर्ड है। और सोच लीजिए अभी तक आप लोग गलत कर रहे हैं इसमें, समझ गए आप लोग, three thirty eight vertebrate, three fifty invertebrate, सतासी प्लांट, आंसर थर्ड, ठीक। तो प्यारे बच्चों <laughs> यहीं से हमारा सेशन खत्म हुआ, ठीक है। कमेंट बॉक्स में जरूर बत-, अब देखिए एक बड़ी समस्या आप लोग के सामने ये हो रही है कि जैसे ही बहुत से बच्चों का एक दो पेपर में नंबर अच्छा हो जा रहा है, ठीक है, अट्ठासी नवासी लगातार एक दो पेपरों में, तो उन्हें बड़ी खुशी हो रही है कि सर देखिए हमारा तो ये सही हो गया। और उनकी सबसे ख़राब आदत है कि चाय की दुकानों पे गुफ्तगू देखा, इस बार मेरा अट्ठासी सही होगा, नवासी सही होगा, हमने तुमसे अच्छा कर लिया, तुमने उस, उन ये जो श्रेणी के बच्चे हैं जिन्हें बड़ी खुशी हो रही है कि देखो मेरा अट्ठासी सही हुआ, अब मोड़ करके भौकाल बना करके काका दो गलियों में चाय की दुकानों पे एक दूसरे गुफ्तगू कर रहे हैं, वो ये भूल रहे हैं कि अभी NEET का एग्ज़ाम पूरे तकरीबन <laughs> पैंता-, पैंसठ दिन बाकी है, अभी एग्ज़ाम आपका कंप्लीट नहीं हुआ है। जब तक NEET का एग्ज़ाम आप देख ना लीजिए तब तक कोई भी ओवर कॉन्फिडेंस या किसी प्रकार की गुफ्तगू करना सब आपके लिए हानिकारक है। जिनका अट्ठासी नवासी सही हो रहा है, जिन्हें बड़ी उछल कूद हो रही है, ये बिल्कुल गलत बात है। और कुछ बच्चे जिनके सवाल थोड़ा ज़्यादा गलत हो रहे हैं वो और डिप्रेशन में, सर देखिए मैं सवाल करता हूँ, तो ये दोनों श्रेणी के बच्चे गलत कर रहे हैं।
हम पहले बता दे रहे हैं, सही ज़्यादा हो रहा है, ठीक है, कंसिस्टेंसी बनाए रखिए अभी। जब तक NEET का एग्ज़ाम मत दे लीजिए तब तक आपका हर दिन इंपॉर्टेंट है। हो सकता है एग्ज़ाम के दो दिन पहले ही आपको लग जाए कि हमें सब कुछ आ रहा है तो भी गड़बड़ है, ज़्यादा आ रहा है तो समस्या, कम आ रहा है तो समस्या। बस जो पेपर दिया जा रहा है उसको फॉलो करिए, उसको करिए। तो ये नहीं कि बहुत से बच्चे अरे मेरा अब जैसे आप कहोगे मेरा ये सही होगा तो आपको लगेगा आपकी तैयारी पूरी होगी, नहीं, जब तक NEET का एग्ज़ाम ना हो जाए तब तक कंपटीशन की तैयारी नहीं पूरी होती है। बात को समझिए। तो जब तक पूरा ओवर मैच करना हो जाए तब तक जीत और हार का निर्णय नहीं कर सकते। इससे सबसे पहली चीज़ है पेपर को अच्छे से दीजिए। और बहुत से बच्चे कह रहे हैं देखिए सर हमारा ये सवाल गलत हो गया तो हम क्या करें, और कुछ बच्चे कह रहे हैं सर देखिए हमारा ये सवाल का तो हम क्या करें। पहली बात, जीवन में एक बात समझ लीजिए, चिंता आपका भविष्य नहीं बदल सकती, चिंता आपकी भविष्य नहीं बदल सकती और अतीत का रोना आपका भविष्य भूतकाल नहीं चेंज कर सकता। तो सर करें क्या? भाई आपको चिंता हो रही है, जैसे कुछ बच्चों के सवाल ज़्यादा गलत हो गए तो उन्हें चिंता इस बात की हो रही सर कि अगले पेपर में क्या होगा, कहीं और ना गलत हो जाए, तो आपका अगला पेपर उससे बढ़िया नहीं होने वाला है। और ज-, और अगर उस पेपर और जिनका गलत हो गया पिछला पेपर तो उसमें डूबे हुए कि गलत हो गलत हो गया, तो अतीत का रोना आपका भविष्य भूतकाल नहीं चेंज कर सकता और भविष्य की चिंता आपका भू-, आने वाला कल नहीं बदल सकती। तो करें क्या? तो कुल मिला के जीवन ना तो अतीत में है, जीवन ना भविष्य में है, जीवन इस पल का नाम है। इस सवाल से जो भी मैंने सीखा, गलत सही, अच्छा अनुभव, खराब अनुभव, जो भी मिला उसे स्वीकार करेंगे। सवाल गलत हुआ, जैसे जीवन में कोई घटना घटे, सबसे बड़ी महत्वपूर्ण चीज़ है अपने वर्तमान का स्वीकार करना। ये वर्तमान का स्वीकार करना ही है जो आपको बीते हुए कल से निकालता है और आने वाले कल के लिए सक्षम बनाता, सजग बनाता है। बात को समझिए। जो बच्चे बहुत खुश हैं, ये देखो मेरा, अरे यार पूरे नब्बे सही हुए, हटाओ यार, तैयारी हमारी हो गई। और कुछ बच्चे जो रोना लेके बैठे हैं, यार पाँच साल गलत हो गया, देखो अगले पेपर में क्या होगा, हटाओ यार, मोड़ो, चलो रामू की दुकान पे चलते हैं, तो उनकी भी समस्या है। तो भविष्य, भविष्य की चिंता आपका भविष्य नहीं बदल सकती और अतीत का रोना आपका भूतकाल नहीं चेंज कर सकता। केवल वर्तमान में जो भी घटना घटे, दुख मिले सुख मिले, सवाल गलत हो जाए या कोई कुछ कह दे, सब कुछ स्वीकार करना है। वर्तमान का स्वीकार ही आने वाले कल के लिए सजग और आपको जागरूक बनाएगा और अपने अतीत से निकालेगा। Thank you for watching the video. Bye bye.